So hey guys, it's me Utkarsh and you are most welcome to my channel Parrots Alyssa. जैसे कि आप सभी ने रिक्वेस्ट किया था कि मैं रैबिट्स की भी वीडियोस बनाऊं, सो here I am. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बेबी बनीज़ की डाइट के बारे में। हम सेवन वीक्स टू सिक्स मंथ्स के रैबिट्स को बेबीज़ में काउंट करते हैं। अगर आप सेवन वीक से छोटा बेबी अडॉप्ट कर रहे हैं तो प्लीज़ ऐसा मत करिए। सेवन वीक से छोटे बेबी के लिए मदर मिल्क बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर उसे मदर मिल्क नहीं मिलेगा तो उसकी ग्रोथ और हेल्थ अच्छी नहीं होगी। बहुत से केसेस में उनकी सर्वाइवल के चांसेस भी कम हो जाते हैं। इसलिए आप हमेशा सेवन वीक से बड़े बनीज़ को अडॉप्ट करें। अगर आपने छोटे बेबी को अडॉप्ट कर लिया है या किसी केस में मदर मिल्क अवेलेबल नहीं है तो आप उन्हें काऊ या बफेलो मिल्क मत दीजिए। ये मिल्क वो डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे और इनका इम्यूनिटी सिस्टम और वीक हो जाएगा। वैसे केस में आप इन्हें गोट मिल्क दीजिए या फिर आप मिल्क रिप्लेसर रैबिट्स के लिए परचेज़ कर सकते हैं। अब बात आती है सेवन वीक्स से बड़े रैबिट्स की। बेबी बनीज़ के पास 24 आवर्स फ्रेश वाटर रहना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि हमारे रैबिट्स पानी गिरा देते हैं, इसलिए आपको हैवी ग्रिप वाले बोल्स यूज़ करने चाहिए जो डॉग्स और कैट्स के लिए यूज़ होते हैं। सेकेंड चीज़ जो रैबिट के पास 24 घंटे होनी चाहिए वो है खूब सारा हे। हे हम सूखी घास को कहते हैं। बनीज़ की डाइट का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है हे। अगर आप अल्फ़ा अल्फ़ा अफोर्ड कर सकते हैं तो आप बेबी बनी को अल्फ़ा अल्फ़ा ही एक पोर्शन में दे सकते हैं। इसमें बहुत सारा कैल्शियम और फास्फोरस होता है जो इनकी ग्रोथ के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। अल्फ़ा अल्फ़ा तो बस एक पोर्शन रहेगा। इसके अलावा आप इन्हें थिमोथी ही दे सकते हैं, ओट्स है, मिडो है, ऑर्चिड है, ये सारे टाइप्स ऑफ हे दे सकते हैं। और आप जो सिंपल बरमूडा ग्रास होती है जिसे दूब घास कहते हैं, आप उसे भी ड्राई करके रैबिट्स को दे सकते हैं। ये भी उनके हेल्थ के लिए अच्छा होता है। बेबी रैबिट्स के लिए दो टाइप के पैलेट्स होते हैं, अल्फ़ा अल्फ़ा पैलेट्स और तिमोथी पैलेट्स। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप इसे दे सकते हैं। दिन में एक बार लगभग आधा कटोरी। और अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो आप टोटली स्किप कर सकते हैं। अगर आपका रैबिट अच्छी क्वांटिटी में ही खा रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके अलावा आपको रैबिट को कुछ भी नहीं देना है, कोई फ्रूट, कोई वेजिटेबल, कुछ नहीं। बहुत लोग इन्हें धनिया पत्ता, पालक ये सब खिलाते हैं, तो ये सब बंद कर दीजिए। चार महीने से छोटे रैबिट को आप हे और पेलेट्स के अलावा कुछ भी नहीं खिला सकते।
ह्यूमन फूड जैसे रोटी, चावल, अगर आप ये सब दे रहे हैं रैबिट को तो समझिए कि आप उन्हें जहर खिला रहे हैं। अगर आपका रैबिट फोर मंथ से बड़ा है तो आपको धीरे धीरे करके उन्हें सेफ़ वेजिटेबल्स और फ्रूट्स इंट्रोड्यूस कराने हैं। बट आप इस बात का ध्यान रखिए कि आप जो भी दे रहे हैं वेजिटेबल्स या फ्रूट्स, उसके बाद जब आपका रैबिट पूप करे तो आप उस पर ध्यान दीजिए। अगर पूप थोड़ी गीली हो रही है या फिर उसमें थोड़ा सा चेंज आ रहा है तो जिस फ्रूट या वेजिटेबल के कारण वो हुआ है आप उसकी क्वांटिटी कम कर दीजिए। तो आई होप आपको ये पता चल गया है कि बेबी रैबिट्स को क्या चीज़ें खिलानी चाहिए और क्या नहीं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और हमें कमेंट्स में बताइए कि हम किस किस टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो बनाएं। Thank you.